मुझते गाईश वेलकम बेक टू माई निव लॉग कैसे हो आप सब यो पच्छे हो गए मैं भी अच्छी हूँ के गाईश साज हार दिक सुब कामना है सब के लिए भायो दीदी के लिए गुर्पूर्मा की और मैं भी अच्छी हूँ देखे गाईश मैं अपने गुर्पूर कंना हैं उसमें डाल के लिए आप अप रौंव के आप लोग मेरी वीडियो डालते हैं तैसे पता नहीं कौण मेरी वीडियो पर लाक दे देटेगें आप लीज उस अनलाइक से होता तो कुछ भी नहीं है पर आप अनलाइक ना दिया करें तो ज्यादा अच्छा होगा बहतर होगा आपकी इमान किरपा होगी और बटके आपको अच्छा लगता है अनलाइक देना तो कोई बात नहीं आप दे सकते हो मैं आप से किया कह सकती हूँ और पता नहीं आपको कैसा बलोग प्लॉग हमारा पसंद नहीं आता है या कुछ हमारे ब्लोग के अंदर कोई प्रॉब्लम या कोई ऐसी चीज है जो आप देखना चाहते हो वो में नहीं दिखा सकती नहीं दिखा पाती हूं इसलिए आप लोग अनलाइक दे देते हो तो वो आपकी मर्जी है जहां तक होता है वहां तक तो मैं आपको अच्छा ही दिखाने की कोसेश करती हूं और कुछ अच्छा ही बनाने की कोसेश करती हूं फिर भी वटके कोई गलत हो जाता है तो आप लोग मेरे को मैसेज कर दिया करो पर अनलाइक देने से आपको क्या मिलेगा अच्छा नहीं लगता है और कोई-कोई भाई ऐसे हैं के वीडियो पर भाई दीदी बेहने जो जुड़ी हैं तो हम एक फैमिली की तरह हैं भाई बेहन की तरह हैं तो प्लीच आप लोग ऐसा मत किया करो आप लोग ऐसी मैसेज नहीं करोगे तो आपकी माहन किरपा होगी आप बहुत माहन हो आप बहुत स्टॉंग भाई हो अगर आप ऐसी करते हो या खुछ भी किसी से गलत कोलते हो तो इससे आपके ही इमान पर डिफेक्ट पड़ता है आपको सब हर कोई गलत बताएगा कि यह ऐसा है बैसा है हरे किसी की वीडियो पर जाते हैं तो वह ऐसा मेसेज करते हैं तो यह गलत है आपके ही लिए गलत है इसलिए आप गलत म माहन किरपा होगी बटके फिर भी आपकी मर्जी है आपको ऐसे ही मेसेज पसंदें तो आप कर सकते हो और इतना हो सकता है कि हम लोग उस मेसेज को खोल के नहीं देखूंगी उस पे ध्यान नहीं देना छोड़ देंगे क्योंकि आपकी आदत पढ़ गई है ऐसे मेसेज करने की तो आप करते रहना और वटके अगर आपकी आदत नहीं है तो आप मेरी बातों का सुनके कुछ भी तो थोड़ा बहत तो आप में चैंजिंग आएगी ऐसी बात नहीं अगर आप स्टॉंग भाई हो तो आपमें बहुत बदलाव आएगा और भाई बस आपसे इतना ही कहना बटके आगे आपकी मर्जी जो आपको अच्छा लगे वो करो चलिए अब फिर मिलते हैं तब तक हम अपनी दाल पीछ लेते हैं अब जाएश हमने दाल पीछ ली और गर्मी है बहुत तेज आप देख सकते हो और चलते हूं आपचे टोषन गया है तो वह आरा होगा बोला था कि मुझे बूंग लग रही है खाना जल्दी बनाना तो मैं चलती हूं ऐप खाना बनाएंगे और बहुत गर्मी है तो जल्दी बना लेती हूं तब तक वो आएगा और मैं दाल की पकोड़ी बनाएंगे वो आपको दिखाएंगे बनाने के बाद अभी तो नहीं दिखा सकती कियोंके मैं बनाते बनाते एक हांस से नहीं दिखा पाती हूं इसलिए मैं आपसे बोलती हूं कि मैं बनाने के बाद दिखाती हूं तो गाइस प्लीज मुझे माप करना में बनाने के बाद यह आपको दिखाऊंगी तो चलिए मैं अभी अपना खाना बनाती हूं फिर बाद में आप से मिलेंगे हमारी पकोड़ी बन चुकी है यह हमने बना ली है आप देखे आपको अम तोड़ के दिखाते हैं यह कितनी यह मी बनी एक दम टेस्टी यह आप चटनी के साथ यह सोंचते किसी दे खा सकते हो यह चाए के साथ भी यह बहुत अच्छी लगती है बहुत अच्छी लगती है है कि अच्छी आप अधिक आप इस तरीके से बनाई है उपने साधा सेंपड्ट एक दम जब देखो, अभी इनका मेक अप करूँगी मैं। देखिए गाइस, अम लोगों का डिनर हो चुका है और अभी अब शेक तो लेट गया है, निर्दोस फोन में कुछ कर रहे हैं, और इधर ये अपनी कटिया में पता नहीं क्या कर रही है हो, क्या कर रहे हो? कटिया तोड़ दी तुनमें? कटिया तोड़ दी तो उन्हें, मेरे बजन से कटिया तोड़ गई। आप लोगों का डिनर हो गया, मेरा तो हो गया, और मैं अब यहां बैठी हूँ, और अपनी वीडियो की एड्टिंग करूँगी। और देखिये गाइश, इन्होंने कूलर बंद कर दिया है, आवाज आती ही वीडियो में इसलिए, और हम बस अपनी वीडियो को यहीं परेंड करती हूँ, आसा करती हूँ कि आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइन कमेंट करना, सस्क्राइब करना और बैल आइकन जरूर दवाना दोस्तो, जो भाई बेंड मेरे चैनल पर नए है, तो प्लीज मुझे जॉइन करना, तो चलिए मैं अपने वीडियो को यहीं परेंड करती हूँ, जैशी किस्ना, रादे रादे, थैंक यू फोर वाचिंग, बाई बाई